टाइम बचा है कम, preparation है ज़्यादा, तो इसीलिए इन चैप्टर्स को तो आपको करके ही जाना है 101% इनमें। हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपका अंकित सर आज लेके आया हूं क्या डू और die chapters for JEE 21 के लिए। किसके लिए? jee 21 के लिए। तो मेरे जो भी स्टूडेंट्स प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने से स्टूडेंट्स हैं जो jee 21 में हैं, उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है ना। क्यों टाइम बचा है कम, preparation है ज़्यादा, तो इसीलिए इन चैप्टर्स को तो आपको करके ही जाना है 101%। इनमें से कोई भी टॉपिक हमें नहीं छोड़ना है, ठीक है ना। तो जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है लाइक कर दे और शेयर कर दे ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों क्या हो सके, भला हो सके। मेरे प्यारे बच्चों क्या हो सके, भला हो सके, ठीक है। तो आज हम देखेंगे jee 21 के लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की बात हम कुछ करेंगे। मैंने काफ़ी पेपर्स क्या किए हैं, आपके एनालिसिस किए, उसके बाद हमने कुछ चैप्टर्स डिसाइड किए हैं कि ये चैप्टर्स आपके लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मीन्स यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आएगा ही। मीन्स आप इतना क्वेश्चन, इतने चैप्टर्स कर लेंगे तो आपके 70 प्लस मार्क्स तो आ ही जाएंगे मिनिमम जेईई मेंस में, ठीक है ना। कितने, 70 प्लस, इतना तो आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस वीडियो को देखें, चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे बात करते हैं अपने इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की। मैंने क्या किया, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक तीनों को मैंने डिवाइड कर दिया, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक में, ठीक है ना। और हम बात करेंगे ट्वेल्थ की एनसीईआरटी की बात करेंगे, इलेवेंथ की बात करेंगे, फिर हम ऑर्गेनिक की बात करेंगे, फिर हम फिजिकल की भी बात करेंगे, ठीक है ना। तो चलते हैं हम चैप्टर्स की ओर चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो पहले हमने देखा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात कर लेते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है, क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी है, और आपको पता है इनऑर्गेनिक के लिए एनसीईआरटी क्या है, भगवत गीता है, जो कि आप लोगों को मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को पता है, ये तो सभी को पता है, ठीक है ना। तो आपको एनसीईआरटी बहुत ही अच्छे से करनी है, सबसे पहली बात। तो हम देखते हैं क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर्स हमें कौन से करने हैं, क्लास इलेवेंथ के चैप्टर्स कौन से करने हैं jee 21 के लिए, ये हम देख लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो देखो, जैसे कि मैंने क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी से कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को मैंने डिसाइड किया इनऑर्गेनिक के लिए। आप क्या करें, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को करना अच्छे से, ऐसी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कहते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कहाँ से बनेगा, CFT crystal field theory, CFSE crystal field stabilising energy, है ना, आइसोमेरिज्म, इन टॉपिक्स को आप बहुत अच्छे से करें क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से बनता है, है ना। कहाँ से, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, मैग्नेटिक मोमेंट, है ना, पैरामैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक, इस तरीके से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है ना। और आप वहां पे दूसरा चैप्टर है डी एंड एफ ब्लॉक, कौन सा है आपका, डी एंड एफ ब्लॉक आपका दूसरा चैप्टर है। और तीसरा चैप्टर जो है इंपॉर्टेंट है क्वालिटेटिव एनालिसिस, ये भी आपको करके जाना है। यहां से भी एक क्वेश्चन तो मिनिमम मिलेगा ही आपको, मिनिमम मतलब ये चैप्टर्स ऐसे हैं मिनिमम एक क्वेश्चन तो मिलने, मिनिमम एक तो मिलेगा ही, एक से ज्यादा भी मिले। जैसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड मिनिमम दो क्वेश्चन तो आपको मिलने ही है, ठीक है। डी एंड एफ ब्लॉक से एक क्वेश्चन तो मिलना ही है, ठीक है ना। क्वालिटेटिव एनालिसिस से मिनिमम दो क्वेश्चन तो मिलना ही है, ये तो कंफर्म है, ठीक है ना। इतने क्वेश्चंस तो आपको मिलने ही हैं।
है ना। अब हम देखते हैं क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी से। तो क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी से यदि हम देखते हैं तो केमिकल बॉन्डिंग आपको अच्छे से करना है। किसको? केमिकल बॉन्डिंग को अच्छे से करना है। फिर आपको पीरियोडिक टेबल को करना है, फिर आपको एस एंड पी ब्लॉक बहुत अच्छे से करना है, और फिर लास्ट वन आपको जितने भी एक्सेप्शन है, किसमें एक्सेप्शन आपको पता है ना कि केमिस्ट्री किससे और इनऑर्गेनिक एक्सेप्शन से भरी पड़ी है, तो आपको जितने भी एक्सेप्शंस हैं वो सारे के सारे बहुत अच्छे से लाइन टू लाइन कर लेने हैं। वो तो आपको ऐसे मान लो याद रख लो बहुत अच्छे से कि क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा, क्या क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा एक्सेप्शन का। तो मेरे प्यारे बच्चों इतना ध्यान रखना। जैसे केमिकल बॉन्डिंग की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, तो केमिकल बॉन्डिंग में आपको क्या करना होगा, आप फजान्स रूल्स पढ़ सकते हैं, फजान्स रूल कर लें। एमओटी अभी मैंने देखा है ट्वेंटी, 2020 के पेपर्स में एमओटी से क्वेश्चंस बहुत आए हैं, 19 के पेपर में भी एमओटी से क्वेश्चंस बहुत आए हैं, है ना। शेप एंड हाइब्रिडाइजेशन को देख लें आप वहाँ पे, ठीक है ना। डाइपोल मोमेंट को देख लें, पोलर नॉन पोलर, तो वहाँ पे आप इस तरीके से आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। सब टॉपिक भी आपको देखना है, यहाँ से क्वेश्चन मिलेगा। और केमिकल बॉन्डिंग ऐसा है कि इसको बैकबोन ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बोलते हैं, और यहाँ पे जो केमिकल बॉन्डिंग की बात आती है तो यहाँ पे मिनिमम टू क्वेश्चंस तो आपको मिलने ही मिलने हैं मेरे प्यारे बच्चों। ये मैं फिर से बताऊं, मिनिमम टू क्वेश्चंस तो मिलने ही हैं, ठीक है ना। तो चलें अब हम चलते हैं किसकी तरफ, अब हम चलते हैं ऑर्गेनिक की तरफ, ठीक है ना। ऑर्गेनिक में भी मैंने बहुत कम ही दिया है आपको, उतना आपको परफेक्ट करके जाना है, ऑर्गेनिक के लिए परफेक्ट है, ठीक है ना। सबसे पहले आपको क्या देखना है, जीओसी देखना है। क्या देखना है, जीओसी। जीओसी के बाद आपको क्या देखना है, हाइड्रोकार्बन चैप्टर्स, ठीक है ना। हाइड्रोकार्बन के बाद क्या देखना है, जितनी भी नेम रिएक्शंस हैं, आप क्या करें नेम रिएक्शंस, ठीक है ना, उनको अच्छे से मगअप कर लें। जितनी ट्वेल्थ की आपकी नेमिंग रिएक्शन है वो सारी की सारी आप अच्छे से कर लें। नेम रिएक्शन के बाद आप क्या करें, रेजेंट को, सारे रेजेंट अच्छे से देख लें, ठीक है। यहीं से क्वेश्चन बनेगा। आप name reaction, hydrocarbon, GOC, hydrocarbon में जैसे मैं बोलूं आपको हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन देख लें, तो आपको इस तरीके से क्या हो जाएगा, सारा ऑर्गेनिक कवर हो जाएगा, मैक्सिमम ऑर्गेनिक पार्ट आपका कवर हो जाएगा। जैसे नेम रिएक्शन में मैंने बात की, एल्डोल देख लेना, कैनिजारो देख लेना, है ना, फिंकलस्टीन रिएक्शन देख लेना, आप इस टाइप की रिएक्शन देख लेना, है ना। NaI in presence of acetone देख लेना, ठीक है, स्वार्ट्ज रिएक्शन देख लेना, डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन देख लेना, सारी की सारी डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन देख लेना, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप कुछ टॉपिक्स मैंने वो बता रहा हूँ, इन, इन नेम रिएक्शंस को आप देख लेना, सैंडमेयर रिएक्शन देख लेना, तो इस टाइप की आप रिएक्शंस देख जरूर लेना, ठीक है ना। सारी नेम रिएक्शन सारी की सारी आपको अच्छी करनी है, ठीक है ना। अब हम चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों क्या नेक्स्ट, क्या पे फिजिकल पे चलते हैं, कहाँ पे चलते हैं, फिजिकल पे चलते हैं। देखो जब फिजिकल की बात आती है, आपको भी पता फिजिकल में क्या डायरेक्ट फॉर्मूले, यदि फॉर्मूला होगा तो आपसे सॉल्व हो जाएगा। जैसे मैं मोल कॉन्सेप्ट की बात करूं तो मोल कॉन्सेप्ट में इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या हो जाएगा, आप एम्पिरिकल फॉर्मूला कर लेना, एक क्वेश्चन आता है एम्पिरिकल फॉर्मूला से, या आप मोल कॉन्सेप्ट में कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट भी अच्छे से कर लेना, ठीक है ना। मोल कॉन्सेप्ट हो गया, सरफेस केमिस्ट्री हो गया, सॉलिड स्टेट हो गया, इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम में आपको दोनों केमिकल आयनिक दोनों इंपॉर्टेंट है। जैसे आप बफर सॉल्यूशन बहुत अच्छे से कर लेना, क्या कर लेना, बफर सॉल्यूशन, ठीक है ना। फिर आपको सॉल्यूशन चैप्टर और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर, आप इतने चैप्टर्स अच्छे से करके जाएंगे तो आपका फिजिकल मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है ना।
मैक्सिमम पार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। इतना क्लियर है। तो आपको क्या करना है, मोल कॉन्सेप्ट, सरफेस केमिस्ट्री, ये सारे चैप्टर्स आपको पढ़ते जाना है, ठीक है ना। ये मैंने लिखे हुए हैं सारे के सारे, यहाँ पे मैंने सारे चैप्टर्स लिख दिए हैं जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, जो jee 21 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है ना। अब कुछ और मैंने चैप्टर्स जिनको मैंने अलग ही रख दिया है, जैसे मैंने बायोमोलिक्यूल्स हो गया, आपका पॉलीमर्स हो गया, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री हो गया, इन चैप्टर्स को भी आप बहुत अच्छे से करके जाएं, क्योंकि एक क्वेश्चन यहाँ पर भी बनता है आपका, एक एक क्वेश्चन मीन्स आपका बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर्स, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में आपका एक एक क्वेश्चन बनेगा। और मैं एक बात और बता दूं, मैंने काफ़ी एनालिसिस करने के बाद ही ये चैप्टर्स आपको दिए हैं, तो इन चैप्टर्स को कर लेना, बहुत अच्छे से कर लेना, क्योंकि ये पूरे हायर प्रायोरिटी वाले क्या है चैप्टर्स हैं आपके लिए, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो इस जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है, लाइक कर दे, शेयर कर दे ज़्यादा से ज़्यादा। अब हम मिलेंगे इसी तरीके से, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आपको इसी तरीके की नई वीडियो लेके आएंगे। तो अभी के लिए हम करते हैं समाप्त। Tata, bye bye, thank you so much.